गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन पिछली हमने हमारी हिंदी की कक्षा में संज्ञा के परिभाषा और उसके उदाहरण के बारे में पढ़ा था। आज हम पढ़ेंगे संज्ञा के भेद, यानी कि संज्ञा के प्रकार। संज्ञा कितने प्रकार की होती है? ठीक है? तो संज्ञा तीन प्रकार की होती है। कौन कौन सी? व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक। ठीक है? संज्ञा तीन प्रकार की होती है, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक और भाववाचक संज्ञा। उसके अलावा दो और संज्ञा के प्रकार होते हैं, द्रव्यवाचक संज्ञा और समूहवाचक संज्ञा। ठीक है, जो ये द्रव्यवाचक संज्ञा है और समूहवाचक जो संज्ञा है वो जातिवाचक संज्ञा के ही भेद हैं, यानी कि ये जो है जातिवाचक संज्ञा का ही एक भाग है। ठीक है, तो आज हम सिर्फ व्यक्तिवाचक संज्ञा और जातिवाचक संज्ञा के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, पहला है व्यक्तिवाचक संज्ञा। व्यक्तिवाचक संज्ञा यानी कि प्रॉपर नाउन। ठीक है, व्यक्तिवाचक संज्ञा की परिभाषा देखते हैं। जिन शब्दों से किसी विशेष प्राणी, वस्तु या स्थान के नाम का बोध होता है उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। ठीक है, यानी कि जिन शब्दों से हमें किसी विशेष प्राणी, ठीक है, प्राणी यानी कि व्यक्ति, ठीक है, या वस्तु या स्थान के नामों का हमें पता चलता है, बोध होता है का मतलब पता चलता है, वो व्यक्तिवाचक संज्ञा कहलाते हैं। यानी जो शब्दों से हमें किसी विशेष, यानी कि उसका वही एक पर्टिकुलर नाम है, उसको दुनिया में उसी नाम से, उसी विशेष नाम से जाना जाता है। ठीक है, चाहे वो प्राणी हो, चाहे वो वस्तु हो, चाहे वो जगह हो। ठीक है, यानी उसे पूरी दुनिया में उसी एक विशेष नाम से जाना जाएगा तो वो होगा व्यक्तिवाचक संज्ञा। जैसे महात्मा गांधी, ठीक है, महात्मा गांधी एक व्यक्ति का नाम है। ठीक है, चंद्रमा यानी कि चांद, उसको उसी नाम से जाना जाता है। ताजमहल, ठीक है, एक इमारत, एक, एक इमारत का नाम है जिसको उसी नाम से पूरी दुनिया में जाना जाता है। गंगा एक नदी का नाम, ठीक है, उसको उसी नाम से सारी दुनिया जानती है। ठीक है, दिल्ली एक शहर का नाम, उसको उसी शहर का नाम दिल्ली है, दिल्ली नाम से जाना जाता है उसको पूरी दुनिया में, इसलिए वो व्यक्तिवाचक संज्ञा है। राधिका एक लड़की का नाम, यानी कि उसको उसी नाम से जाना जाएगा। हिमालय यानी एक पर्वत का नाम, ठीक है, उसको उसी नाम से पूरी दुनिया में जाएगा ना जाना जाएगा, वो होगा व्यक्तिवाचक संज्ञा। यानी कि किसी भी व्यक्ति का या वस्तु का या स्थान का एक प्रॉपर नाम होना, ठीक है, एक प्रॉपर नाम होना, उसको उसी प्रॉपर नाम से जाना जाना, उसको उसी विशेष नाम से पूरी दुनिया में जाना जाता है, उसको बोलते हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा। ठीक है, अब इनको वाक्यों द्वारा समझते हैं। जैसे राम दिल्ली गया है, राम और दिल्ली, ये दो शब्द यहाँ पर व्यक्तिवाचक संज्ञा है। कैसे? क्योंकि राम एक व्यक्ति का नाम है, दिल्ली एक शहर का नाम है, इसलिए ये दोनों शब्द व्यक्तिवाचक संज्ञा है। ठीक है, गंगा एक पवित्र नदी है। गंगा शब्द यहाँ पर व्यक्तिवाचक संज्ञा है। क्यों? क्योंकि ये एक नदी का नाम है जो कि बहुत फेमस भी है, एक विशेष नदी का नाम है। ठीक है, फिर तीसरा वाक्य है, ताजमहल यमुना नदी के किनारे है। यहाँ पर ताजमहल और यमुना, ये दो जो शब्द हैं वो व्यक्तिवाचक संज्ञा है। क्यों? क्योंकि ताजमहल एक विशेष इमारत का नाम है और यमुना भी एक नदी का नाम है। ठीक है, इसलिए ये हो गया व्यक्तिवाचक संज्ञा। व्यक्तिवाचक संज्ञा वो होती है जिसको, यानी कि जो जिसका नाम होता है उसको दुन, पूरी दुनिया में उसी विशेष नाम से उस वस्तु को, चाहे वो जगह हो चाहे वो प्राणी हो, उसी विशेष नाम से उसको जाना जाता है। ठीक है, वो होती है व्यक्तिवाचक संज्ञा। फिर आती है दूसरी जातिवाचक संज्ञा। जातिवाचक संज्ञा यानी कि कॉमन नाउन, इंग्लिश में इसको कहते हैं कॉमन नाउन। परिभाषा क्या होती है? जिन शब्दों से किसी जाति के सभी प्राणियों, वस्तुओं या स्थानों का बोध होता है, जातिवाचक संज्ञा कहलाते हैं। यानी कि जिन संज्ञा शब्दों से हमें किसी जाति के, ठीक है, उस जाति के सभी प्राणी, यानी कि उस जाति के अंदर आने वाले सभी प्राणियों, उस जाति के अंदर आने वाली सारी वस्तुओं, उस जाति के अंदर आने वाले सारे जगहों का पता चलता है, उसको कहते हैं जातिवाचक संज्ञा। यानी कि जातिवाचक संज्ञा में क्या होगा, क्योंकि वो किसी एक व्यक्ति का नाम नहीं बताएगी, ठीक है, वो उस सारे उस जाति के, यानी कि उस एक पर्टिकुलर वर्ड से हमें ये पता चलेगा कि ये उस पूरे जाति का है। जैसे उदाहरण देखते हैं डॉक्टर, ठीक है, अब इसमें डॉक्टर का नाम नहीं बताया, अगर नाम बताते कि डॉक्टर अमित वर्मा या डॉक्टर रमन शर्मा, ठीक है, तो तो वो होता व्यक्तिवाचक संज्ञा। यहाँ पर इसने सिर्फ डॉक्टर बोला है। अब डॉक्टर तो कोई भी हो सकता है, है ना, डॉक्टर यानी पता नहीं है ना कौन से डॉक्टर, पर्टिकुलर डॉक्टर की बात की है, ठीक है, तो डॉक्टर बहुत सारे होते हैं, इसलिए वो जातिवाचक संज्ञा। मिठाई, अब इसमें मिठाई का नाम नहीं बताया है कि गुलाब जामुन है, रसमलाई है या जलेबी है, ठीक है, इसने सिर्फ बोला है मिठाई। तो मिठाई से बहुत सारी मिठाइयाँ होती है, है ना, तो उसने पूरी मिठाई जाति का बोध कराया है, इसलिए मिठाई शब्द जो है वो जातिवाचक संज्ञा है। लड़की, ठीक है, अगर उस लड़की का कोई नाम होता, ठीक है, जैसे राधा, सीता, गीता, रीता, तो होता वो व्यक्तिवाचक संज्ञा। लेकिन यहाँ पर इसने सारी लड़की जाति का बोध कराया है, इसलिए ये है जातिवाचक संज्ञा। पेड़, अगर पेड़ का कोई पर्टिकुलर नाम बताते कि पीपल का पेड़ है कि नीम नीम का पेड़ है या बरगद का पेड़ है, तब तो वो होता व्यक्तिवाचक संज्ञा। लेकिन इसने यहाँ पर सिर्फ बोला है पेड़, ठीक है, तो पेड़ यानी कि बहुत सारे दुनिया में पेड़ है, उसने पूरे पेड़ जाति का बोध कराया है, इसलिए यह है जातिवाचक संज्ञा। गाय, गाय भी अलग अलग नस्ल की होती है, ठीक है, उसने कोई पर्टिकुलर नस्ल नहीं बताई है कि ये नस्ल की गाय, ठीक है, नील गाय वगैरह, ठीक है। तो अग, सिर्फ गाय शब्द हमें जातिवाचक संज्ञा का बोध कराता है, यानी कि उसके अंदर सारी गायें आ जाती है, सारी नस्लों की गायें आ जाती है। नाव, नाव भी अलग अलग होती है, ठीक है, तो नाव शब्द जातिवाचक संज्ञा है। तितली, तितलियां भी बहुत सारी होती है, बहुत अलग अलग कलर की होती है, ठीक है, तो जातिवाचक संज्ञा हो गई। देश यानी कि हमें देश का कोई नाम नहीं बताया, देश यानी कि दुनिया में बहुत सारे देश हैं, ठीक है, तो वो जातिवाचक संज्ञा हो गया, ठीक है। अब इनको समझते हैं वाक्यों द्वारा। जैसे पहला वाक्य है, विकास गांव गया है। यहाँ पर गांव शब्द जातिवाचक संज्ञा है, क्यों? क्योंकि उसमें इसने गांव का नाम नहीं बताया, उसने सिर्फ कहा है कि गांव गया। अब गांव का नाम तो कुछ, गांव तो कुछ, गांव का नाम तो कुछ भी हो सकता है, ठीक है। उसने अगर पर्टिकुलर नाम बताया होता तो होता वो व्यक्तिवाचक संज्ञा। यहाँ पर इसने सिर्फ गांव शब्द बोला है, गांव तो बहुत सारे हैं इस दुनिया के अंदर, गांव बहुत सारे हैं, इसलिए उसने पूरी गांव जाति का बोध कराया, इसलिए यहाँ पर गांव शब्द जातिवाचक संज्ञा है। दूसरा वाक्य है, गाय एक पालतू जानवर है। यहाँ पर गाय और जानवर ये जो शब्द हैं वो जातिवाचक संज्ञा है। क्यों? क्योंकि गाय अलग अलग नस्लों की होती है, ठीक है, जानवर यानी कि पूरी जानवर जाति का बोध हो रहा है, ठीक है, तो ये दो शब्द यहाँ पर जातिवाचक संज्ञा है। बाद में है, भारत में अनेक भाषाएं बोली जाती है, यानी कि भारत देश जो है वहाँ भाषाएं शब्द यहाँ पर जो है वो जातिवाचक संज्ञा है। अब भाषाएं जो हैं वो बहुत अलग अलग तरीके की हैं, ठीक है, हिंदी है, अंग्रेजी है, तमिल है, तेलुगु है, मलयाली है, ठीक है, मराठी है, ठीक है। तो इसने कोई पर्टिकुलर एक भाषा का नाम नहीं बताया, सिर्फ भाषाएं, यानी कि उससे पूरी भाषा जाति का बोध हो रहा है, इसलिए यहाँ पर ये शब्द भाषाएं शब्द जातिवाचक संज्ञा है, ठीक है। व्यक्तिवाचक संज्ञा वो होगी जिसमें उसका पर्टिकुलर नाम होगा, उसको उसी पर्टिकुलर नाम से जाना जाएगा, और जातिवाचक संज्ञा यानी कि उसकी पूरी जाति का बोध करवा रही है, ठीक है। सो चिल्ड्रन, I hope आप सब लोगों को समझ में आ गया होगा व्यक्तिवाचक और जातिवाचक संज्ञा। Thank you.